दोस्तों, आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम सीखेंगे digital signature अटैच करना। देखो, कई बार आपने देखा होगा कि कई सारे ऐसे एप्लीकेशंस होते हैं, मान लीजिए आपके ऑफिस प्रोफाइल से रिलेटेड, या फिर मान लीजिए अगर आप किसी स्कूल में वर्क करते हैं, कोई नोटिस है, कोई लेटर है, कुछ भी है, जो भी वहाँ पे बॉस हो गया, हेड हो गया, या फिर मेंबर हो गया, प्रिंसिपल हो गया, उनका सिग्नेचर हमें डिजिटल फॉर्म में अटैच करना होता है। जैसे अभी आप ऑन स्क्रीन देखोगे कि हमने एक नोटिस लिखा हुआ है स्पोर्ट्स क्लब के थ्रू, जहां पे हम फुटबॉल टीम के लिए सिलेक्शन कर रहे हैं, और यहाँ पे अभिनव शुक्ला है और मोहित वर्मन है जो कि प्रिंसिपल है, जिनका हमें digital signature अटैच करना है। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि digital signature अटैच करते वक्त आपको क्या-क्या दिक्कत आती है और आप उसे कैसे रिजॉल्व करके एक प्रॉपर तरीके से digital signature यहाँ पे पुट ऑन कर सकते हैं। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि ये जो वीडियो है वो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब यहाँ पे अगर हम इस नोटिस की बात करें तो यहाँ पे ऊपर से लेके जो नीचे का फॉर्मेट है वो बहुत ही सिंपल है, एंड I know कि आप इसे आसानी से बना लेंगे, लेकिन हो सकता है कि आपको इस टर्म में थोड़ा प्रॉब्लम आए जो मैंने यहाँ पे सिग्नेचर के लिए फॉर्मेट रेडी किया हुआ है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसे यहाँ से हटा देते हैं। तो हम सेलेक्ट ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से पूरा का पूरा जो ऑब्जेक्ट है उसको ऐसे सेलेक्ट करेंगे और इसे हटा देंगे। सेम लाइक हमने यहाँ पे इसे सेलेक्ट किया और इसे हटाया, और इसी तरह से हम इसे भी सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से हटा देंगे, और सेम लाइक हम इसे सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से हटा दिया हमने। अब हमें करना क्या है, हमें सिंपल जाना है इस इंसर्ट ऑप्शन में, और यहाँ जाने के बाद आपको ऑप्शन मिलता है शेप का, आपको इसमें जाना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है टेक्स्ट बॉक्स का, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आए और इसका जो भी एरिया आपको चाहिए वो हमने एक बॉक्स के रूप में यहाँ पे ले लिया। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अभिनव शुक्ला, तो हमने यहाँ पे अभिनव शुक्ला लिखा और इसके नीचे आते हैं, हमने ब्रैकेट में यहाँ पे लिख दिया मेंबर, ये हमने लिखा। और लिखने के बाद इसका फॉर्मेट अलग है, इसका अलग है, तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसे सेलेक्ट करेंगे और फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे आके इस पे अप्लाई कर देंगे। एक ही बार में जो फॉर्मेट है वो उसके जैसा बन जाएगा। फिर लाइन स्पेसिंग में जाना है और यहाँ पे रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है, सेंटर अलाइनमेंट ऑन कर देना है। इसके बाद हम यहाँ पे आएंगे और इसे एंटर प्रेस करके नीचे ले आएंगे, और नीचे लाने के बाद आपको यहाँ फॉर्मेट ऑप्शन में जाना है और इसके बाद एक लाइन चूज कर लेना है और हम इस लाइन को इस तरीके से यहाँ पे फिट कर देंगे। अगर आपको इसे एडजस्ट करने में इशू आता है तो आप इसे जूम कर लो, और जूम करने के बाद आप इसे और अच्छे से यहाँ पे आप देख सकते हैं एडजस्ट कर पाएंगे। फिर शेप आउटलाइन में जाके हम इसका जो कलर है वो ब्लैक कर देंगे। आप देखेंगे प्रॉपर फॉर्मेट रेडी हो गया है। बस यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है इस बॉक्स की, तो हम इसे सेलेक्ट करेंगे और शेप आउटलाइन में जाके नो आउटलाइन पे क्लिक कर देंगे और आप देखेंगे कि हमारा जो फॉर्मेट है वो यहाँ पे रेडी हो जाता है। मेंबर को सेलेक्ट करके हम थोड़ा सा इसे छोटा कर देते हैं ताकि ये थोड़ा और फील दे।
इसके बाद इसी को सेलेक्ट करेंगे, कॉपी करेंगे और पेस्ट कर देंगे। इसका एक डुप्लीकेट रेडी हो जाएगा और इसे हम दूसरे साइड में ले आएंगे। यहाँ लाने के बाद हम इस अभिनव शुक्ला को चेंज करेंगे। हम यहाँ पे लिख देंगे मोहित वर्मन और ये लिखने के बाद नीचे आएंगे, ब्रैकेट में हमने यहाँ पे लिख दिया प्रिंसिपल। हम यहाँ पे इस तरीके से इसे लिख देते हैं। लिखने के बाद यहीं पे आना है आपको अंदर और फिर फॉर्मेट में जाना है और ये लाइन को चूज करना है और इस लाइन को यहाँ पे इस तरीके से हमें एडजस्ट कर देना है, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हैं। शेप आउटलाइन में जाके इसका कलर भी ब्लैक कर देंगे और आप देखेंगे कि प्रॉपर जो फॉर्मेट है हमारा सिग्नेचर के लिए वो यहाँ पे रेडी हो जाता है। अब इसके बाद जो मेन टर्म है वो है इसमें सिग्नेचर लगाना। तो देखो नॉर्मली फोन से आप कोई भी सिग्नेचर किसी व्हाइट पेपर पे आप लिखो और फिर उसे फोन से कैप्चर कर लो, जैसे मैंने किया हुआ है। फिर इंसर्ट में जाते हैं और यहाँ जाना है पिक्चर ऑप्शन में। इसके बाद जहां पर भी आपने उसे रखा है फोन में फोटो खींचने के बाद, जैसे डाउनलोड में रखा हो आपने या डॉक्यूमेंट में रखा हो, कहीं पे भी रखा हो, तो मैंने डेस्कटॉप पे रखा, हम यहाँ जाएंगे और सिग्नेचर वाले फोल्डर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ये रहा सिग्नेचर, तो मैं इसे क्लिक करूंगा और यहाँ इंसर्ट कर दूंगा। अब इंसर्ट करने के बाद देखो इसने पूरा का पूरा जो यहाँ पे अलाइनमेंट सेक्शन है वो पूरा गड़बड़ कर दिया। तो यहाँ पे घबराना नहीं है, हमें रैप टेक्स्ट में जाना है और यहाँ करना है इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट। जैसे आप ये करोगे सारा अलाइनमेंट पहले की तरह नॉर्मल हो जाएगा, जो कि आप ऑन स्क्रीन देख पा रहे होंगे। इसके बाद हमें इसे क्रॉप कर लेना है, तो हम इसे क्या करेंगे, क्रॉप कर लेंगे जितने की हमें रिक्वायरमेंट है। हमने यहाँ पे इसे इस तरीके से क्रॉप कर लिया और ये क्रॉप होने के बाद कुछ इस तरीके से आ जाएगा। इसके बाद हम इसे छोटा कर लेंगे जितने की हमें रिक्वायरमेंट है, तो हम यहाँ पे लेके आते हैं, हमने क्या इसे छोटा। अब यहाँ पे आप नोटिस करो ये काफी अजीब सा लग रहा है। तो अब इसके लिए हम क्या करेंगे, हम जाएंगे करेक्शन ऑप्शन में और यहाँ पे पिक्चर करेक्शन ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे शार्पनेस देख रहे हैं, इसको हम कर देंगे 50। हम यहाँ पे आए और हमने लिखा 50। ये करने के बाद फिर ब्राइटनेस है, ब्राइटनेस भी हम कर देंगे यहाँ पे 50 और जो इसका कॉन्ट्रास्ट है वो हम कर देंगे यहाँ पे 20। अब ये करने के बाद आप देखोगे कि प्रॉपर ये सिग्नेचर फॉर्म में यहाँ पे आ गया है। इसके बाद हमें यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ सेंड बैकवर्ड पे क्लिक करना है। जैसे आप सेंड बैकवर्ड पे क्लिक करोगे ये इसके साथ प्रॉपर एडजस्ट हो जाएगा, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हैं। तो अभी ये हो गया हमारा digital signature यहाँ पे अप्लाई। इसके साथ मोहित वर्मन का भी हमें अप्लाई करना है, तो हम इंसर्ट में जाएंगे, फिर पिक्चर पे क्लिक करेंगे और ये रहा मोहित से रिलेटेड सिग्नेचर, तो हम इस पे क्लिक करेंगे और इंसर्ट करेंगे। फिर वही प्रॉब्लम आएगी कि पूरा अलाइनमेंट गड़बड़ हो जाएगा। रैप टेक्स्ट में जाना है आपको, कहाँ जाएंगे, फॉर्मेट रैप टेक्स्ट। इसके बाद हमें यहाँ इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही करेंगे अलाइनमेंट सही हो जाएगा। फिर इसे हम क्रॉप कर लेंगे। हमने यहाँ पे जितना हमें नीड है उसके हिसाब से हम इसे क्रॉप करेंगे कुछ इस तरह से, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हैं। तो हमने यहाँ पे इसे किया क्रॉप और क्रॉप करने के बाद हम इसे ले आते हैं यहाँ पे। इसके बाद इसे बड़ा कर लेते हैं थोड़ा सा और जितने की हमें रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से हम इसे एडजस्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ करेक्शन ऑप्शन में जाएंगे और पिक्चर करेक्शन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे शार्पनेस है, तो शार्पनेस हमने किया 50% और ब्राइटनेस भी हमने कर दिया 50% और जो कॉन्ट्रास्ट है वो हमने कर दिया 10।
अब क्योंकि इसकी क्वालिटी काफी अच्छी है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ब्राइटनेस को थोड़ा सा और बढ़ा देंगे। तो हमने कर दिया सेवेंटी परसेंट। अब सेवेंटी परसेंट करने के बाद आप देखोगे कि प्रॉपर ही एडजस्ट हो गया इसके साथ। इसके बाद हम इसे सेंड बैकवर्ड करेंगे। इसके बाद आप नोटिस करो कि इसने प्रिंसिपल को ढक दिया है, तो हम, तो हम इसे दोबारा सेंड बैकवर्ड पे क्लिक करेंगे, लेकिन ये क्या, हमारा सिग्नेचर ही सही से नहीं दिख रहा। तो हम इसे सेलेक्ट करेंगे जो हमारे मोहित वर्मन वाला टेक्स्ट बॉक्स है, और यहाँ फॉर्मेट में जाएंगे और शेप फिल में जाके नो फिल कर देंगे। जैसे ही आप ये करोगे आप देखोगे कि आपका सिग्नेचर यहाँ प्रॉपर तरीके से आ जाएगा। सो आई होप कि आपने नोटिस किया होगा कि digital signature अप्लाई करते वक्त हमें काफी हद तक दिक्कतें आती है, चाहे उस इमेज को एडजस्ट करने की बात करें या फिर उसकी क्लैरिटी को सही करने की बात करें। सो आई होप कि अब ये टर्म आपको क्लियर हो गया होगा कि अगर आपको digital signature अप्लाई करना है तो आप कैसे करेंगे और बहुत ही सिंपल टर्म्स में आप इसे अप्लाई कर पाएंगे। सो आई होप कि दोस्तों ये जो वीडियो है वो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.